Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपको JKSSB के क्लास फोर रिक्रूटमेंट का जीए का पार्ट कवर करा रही हूँ, जो कि आपका फोर्टी मार्क्स का है, विच इज़ वेरी स्कोरिंग। अभी तक हम आपको स्पोर्ट्स करवा चुके हैं। मैं आपको INDIAN HISTORY का एंशिएंट हिस्ट्री का पार्ट कवर करवा चुकी हूँ, इंडियन ज्योग्राफी कवर करा चुकी हूँ। कैपिटल स्टेट्स में से मैं आपको ऑलमोस्ट हाफ स्टेट्स इंडिया की कवर करवा चुकी हूँ। Geography of JAMMU and KASHMIR आपका ख़त्म हो चुका है और हिस्ट्री ऑफ जे एंड के भी आपका कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको इन सब सब्जेक्ट्स के बारे में आपको वीडियोस देखनी है तो आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर आपको रिस्पेक्टिव जीए वाली जो प्लेलिस्ट हमारी बनी हुई है वहाँ पर आपको ये सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे। और इसके अलावा JKSSB के लिए रीजनिंग और मैथ्स की भी रिस्पेक्टिव प्लेलिस्ट जो है वो हमारी बनी हुई है, आप वो भी जाकर पढ़ सकते हैं। इनफैक्ट अब हमारी इंग्लिश की क्लासेस जो कि बहुत ही हाई डिमांड में थी वो भी स्टार्ट हो गई हुई हैं, सो, uh, उसकी भी आप प्लेलिस्ट जाकर चेक कर सकते हैं। सो लेट्स सी, आज का हमारा वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आप नए हैं इस चैनल पर, तो आप प्लीज़ इसे जाकर पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी हमारे चैनल के सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएंगे, आप उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, जहां आपको टेलीग्राम पर डेली क्विजेज अवेलेबल होती हैं। इंस्टा और एफबी पर आपको चैनल की अपडेट्स मिलती रहती हैं कि हमारे चैनल पे क्या न्यू आने वाला है। So be a part of the family and let's study together. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं MEDIEVAL HISTORY। अगर आपको याद हो तो हमने एंशिएंट ख़त्म की थी हर्ष हर्षवर्धन की डेथ पे, कि हर्षवर्धन की डेथ हुई थी एंड देन छोटे छोटे जितने भी किंगडम्स हैं वो बनना शुरू हो गए थे। ठीक है, तो अब देखते हैं कि उसके बाद इंडिया में क्या-क्या हुआ जिससे हमारी MEDIEVAL HISTORY जहाँ से स्टार्ट होती है। अगर हम MEDIEVAL HISTORY की बात करें तो हमारी मीडियल MEDIEVAL HISTORY बेसिकली दो मेन सेक्ट्स में है, मतलब दो मेजर इनके जो डिविजन्स हैं, पहला सल्टनेट डायनेस्टी और दूसरा Mughal dynasty. Okay, so majorly क्या था, पहले जो रूलर्स थे वो इंडिया के ही थे। अब क्या हुआ, बाहर से इन्वेजन्स होना शुरू हो गई। Seventeen seven seven hundred A D के आसपास क्या हुआ कि जो प्रॉफिट मोहम्मद थे उनकी डेथ होगी और उसके बाद क्या खलीफाज बनना शुरू हो गए। जब खलीफाज बनना शुरू हो गए तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी ट्राई किया कि वो अपनी जो भी आ, मुस्लिम आ, जो रिलीजन है उसको बढ़ाएं, या फिर जहाँ क्या होता था कि जिसके पास ज़्यादा लैंड होती थी वो ज़्यादा पावरफुल माना जाता था। तो खलीफ्स की भी यही मेन जो मर्ज़ी थी कि ज़्यादा से ज़्यादा उनकी लैंड उनके अंडर हो, ठीक है। तो क्या हुआ, फॉरेन इन्वेजन होना शुरू होगी, इस्लामिक इन्वेजन होना शुरू होगी। तो पहली जो इन्वेजन हुई वो ही थी, किसने की थी? मोहम्मद मोहम्मद बिन कासिम ने, ठीक है। मोहम्मद बिन कासिम ने की थी कब? 712 एडी में सिंध में। पहला अटैक इंडिया में कहाँ हुआ था? सिंध में। उस टाइम पे अरब का खलीफा कौन थे? अल हजाज थ्री, ठीक है। और सिंध के रूलर कौन थे? दाहिर सिंह। और इस सब के बारे में हमें कहाँ से पता चलता है? चचनामा से, ठीक है। एक बुक है जिसका नाम है चचनामा। चचनामा से हमें पता चलता है कि मोहम्मद बिन कासिम जो थे वो पहली बार इन्होंने अटैक किया था इंडिया पे, सिंध में अटैक किया था, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला जो अटैक हुआ था हमारे इंडिया में, ठीक है। तो उसके बाद की अगर हम बात करें तो उसके बाद हमारे आए महमूद गजनवी, जिन्होंने 17 टाइम्स इंडिया पर अटैक किया, ठीक है। महमूद गजनवी ने 17 टाइम्स इंडिया पर अटैक किया, जिसमें से जो इम्पोर्टेंट अटैक्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए वो ये तीन हैं। थाउजेंड एटीन में उन्होंने मथुरा पर अटैक किया, थाउजेंड ट्वेंटी फोर में उन्होंने सोमनाथ पर अटैक किया और थाउजेंड ट्वेंटी सेवन एडी में उन्होंने जाट कम्युनिटी पे अटैक किया और थाउजेंड थर्टी पे उनकी डेथ हो गई। इनके इनके रेन में ये तीन मेजर इंटेलेक्चुअल्स थे, फारूकी, अल-बरूनी और फिरदौसी, ठीक है। जो फिरदौसी थे वो फेमस पोइट, जो पोइट थे उनके वो थे, और इन्होंने क्या लिखी हुई है? शाहनामा। शाहनामा फिरदौसी ने लिखी हुई है, ठीक है। अल बरूनी की अगर हम बात करें तो वो हिस्टोरियन थे, और अगर उनकी बुक की बात करें तो उन्होंने कौन सी बुक लिखी हुई है, मैं ये हटा देती हूँ। अल बरूनी की बुक का नाम है तहकीक हिंद, तहकीक हिंद, ठीक है। ये हो गया अलबरूनी जो कि हिस्टोरियन थे, ये कौन थे? फिर फिरदौसी, ये पोइट थे, ठीक है। फिर अगर महमूद गजनवी की बात करें तो महमूद गजनवी को एक और टाइटल भी दिया हुआ है। महमूद गजनवी को टाइटल क्या दिया हुआ है? Star of Islam world, star of Islamic world, ठीक है। स्टार ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड किसको बोला गया था? महमूद गजनवी को, ठीक है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट इन्वेडर की तरफ। फिर तीसरा इन्वेडर जो आया इंडिया में, जो मेजर इन्वेडर आया, ही वॉज मोहम्मद घोरी, ठीक है। मोहम्मद घोरी ने टोटल फाइव बैटल्स इंडिया में जो मेजर लड़ी हैं, कौन सी कौन सी?
इलेवन इलेवन सिक्स सेवेंटी फाइव में उन्होंने मुल्तान पे अटैक किया, जब राजा वहाँ के थे मूल राज, ठीक है। 1178 में उन्होंने माउंट आबू पे अटैक किया और उस time पे भीमदेव टू जो थे वो वहाँ के राजा थे और उन्होंने ये जो पहली बैटल थी ये तो महमूद गोरी जीत गए, बट सेकंड बैटल जो थे वो हार गए, ठीक है। और इस बैटल को बैटल ऑफ ख्यादरा भी बोला जाता है। क्या? ख्यादरा, ठीक है, ख्यादरा भी बोला जाता है। अब अगर हम थर्ड बैटल की बात करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो पृथ्वीराज चौहान के साथ इन्होंने पहली बैटल ऑफ तरेन लड़ी थी। तरेन किसको बोला जाता है? जो कुरुक्षेत्र का एरिया होता है ना, कुरुक्षेत्र और करनाल का एरिया, उसको तरेन बोला जाता था, ठीक है। तो 1191 में इन्होंने बैटल ऑफ तरेन वन लड़ी, फिर वो हार गए। अगले साल वो फिर आए, बैटल ऑफ तरेन टू लड़ी, बट इस बार इन्होंने जयचंद की हेल्प से पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया। उसके बाद दो साल के बाद उन्होंने फिर से बैटल लड़ी, बैटल ऑफ चंदवार, चंद, जो बैटल ऑफ चंदवार है, चंदावर, जो बैटल ऑफ चंदावर है वो जयचंद के साथ उन्होंने लड़ी, जो कि थे कन्नौज के राजा, ठीक है, और उसमें उन्होंने जयचंद को हरा दिया। अब एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो मोहम्मद गोरी की ये है कि मोहम्मद गोरी ने आकर इंडिया में कॉइन्स शुरू किए थे, ठीक है, और वो कॉइन्स जो थे उस पर उन्होंने गॉडेस लक्ष्मी की जो इंस्क्रिप्शन थी वो लगाई हुई थी इंडिया से इंस्पायर होके, ठीक है। सो लेट्स मूव और देख लेते हैं अपना नेक्स्ट। फिर आ गया हमारा दिल्ली सल्तनत। अब जब इस्लामिक इन्वेजन्स होने लगी, फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, डायनेस्टीज़ बनना शुरू हो गई, ठीक है, इस्लामिक डायनेस्टीज़ बनना शुरू होगी। तो ये फाइव मेजर डायनेस्टीज़ हैं जो दिल्ली सल्तनत में आती हैं। स्लेव डायनेस्टी जिसका time पीरियड था 1206 से 1290 तक का, और इसके फाउंडर थे कुतुबुद्दीन ऐबक। फिर आए खिलजी। खिलजी का जो time पीरियड था वो था 1290 से 1320 के बीच में, और इनके फाउंडर का नाम था जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी। फिर third one was Tughlaq. Tughlaq आए उसके बाद 320 से लेके 1414 तक, और इनके फाउंडर थे गियासुद्दीन तुगलक। फिर आए सईद्स। सईद्स थे 1414 से लेके 1450 तक, और इनके जो फाउंडर थे वो थे खिजर खान, ठीक है। फिर उसके बाद लोधी डायनेस्टी आई, एंड जो दिल्ली सल्तनत जहाँ पर एंड हुआ that was Lodi dynasty, it was 1451 to 1526, और इसके फाउंडर थे बहलोल लोधी, ठीक है। तो देख लेते हैं आज स्लेव डायनेस्टी का हम पहले देखते हैं।
स्लेव डायनेस्टी की मैंने अभी बात की, स्लेव डायनेस्टी के जो फाउंडर थे वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और स्लेव डायनेस्टी को ही ममलुक डायनेस्टी भी बोला जाता था, ठीक है। तो इनका जो time पीरियड था वो था 1210 से लेके 1290 तक का। यहाँ पे इन्होंने जो बिल्डिंग्स बनाई थी वो थी कुतुब मीनार, अढ़ाई अढ़ाई दिन का झोंपड़ा और कुव्वत कुव्वत उल इस्लाम, जो कि हमारी इंडिया की फर्स्ट मॉस्क मानी जाती है, ठीक है। अब जो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा है ना, सिर्फ वही अजमेर में बनाया गया। इसके अलावा जो भी बिल्डिंग्स आपको जो दिल्ली सल्तनत के time पर आपको जो भी बिल्डिंग्स होंगी वो सारी की सारी जो हैं वो किस कहाँ बनाई गई हैं, दिल्ली में, ठीक है, सिवाय अढ़ाई दिन के झोंपड़े को छोड़कर, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ कुतुब मीनार की, तो कुतुब मीनार जो है, जस्ट अ सेकेंड, तो कुतुब मीनार जो है वो शुरू जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था, बट इसे ख़त्म किसने कराया था, इल्तुतमिश ने, जो कि नेक्स्ट रूलर हैं इल्तुतमिश ने, ठीक है। इल्तुतमिश ने इनको कंप्लीट किया था कुतुब मीनार को। तो ये आ गया। उसके बाद इनकी डेथ हुई चौगान खेलते खेलते 1210 में, ठीक है। ये जो time पीरियड है ना, ये स्लेव डायनेस्टी का है, ये कुतुबुद्दीन ऐबक का time पीरियड नहीं है, ठीक है। तो और इनको क्या क्या टाइटल दिए गए थे, मलिक, सिपा सलार और लख लखबख्श, क्योंकि ये काफ़ी मतलब काइंड रूलर थे तो लोगों ने ही इन्हें लखबख्श का टाइटल दे दिया था। बट माइंड you कि इन्होंने कभी भी सुल्तान का टाइटल नहीं लिया, ठीक है। कुतुबुद्दीन ने कभी भी सुल्तान का टाइटल नहीं लिया। तो यह फाउंडर थे, but he was not the first sultan of slave dynasty, ठीक है। तो फर्स्ट सुल्तान कौन थे, इल्तुतमिश, जो कि सन इन लॉ थे किसके, कुतुबुद्दीन ऐबक के, ठीक है। स्लेव भी थे उनके और उनके सन इन लॉ भी थे, ठीक है। और कुतुबुद्दीन ऐबक की जब डेथ होगी पोलो खेलते खेलते, चौगान खेलते खेलते, तो फिर इल्तुतमिश और कुतुबुद्दीन के बीच में एक रूलर आए थे, उनका नाम था आराम शाह। क्योंकि इनका सिर्फ आपको नाम याद रखना है इसलिए मैंने इनके बारे में कुछ लिखा नहीं है। इन दोनों के बीच में आराम शाह जो थे वो आए थे, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो थे first ruler of slave dynasty, मैंने अभी आपको बताया क्योंकि उन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक ने सुल्तान का टाइटल नहीं लिया था। अगर हम इल्तुतमिश की बात करें तो इन्होंने दो कॉइन्स निकाले थे, तंका और जिता जीतल।
तंका जो था वो सिल्वर कॉइन था और जीतल जो था कॉपर कॉइन था। तंका को फ़र्स्ट अरेबिक कॉइन भी बोला जाता है, याद रखिएगा, तंका को फ़र्स्ट अरेबिक कॉइन भी बोला जाता है। फिर उन्होंने दो बिल्डिंग्स बनाई थी, सुल्तान गढ़ी, मतलब बिल्डिंग जो बनाई थी वो थी सुल्तान गढ़ी, और चहलगनी भी बनाई थी। चहलगनी क्या था, एक सिक्योरिटी थी, फोर्टी मेंबर्स की सिक्योरिटी थी, उसे चहलगनी बोला जाता था, ठीक है। और इन्होंने ही इक्ता सिस्टम भी इंट्रोड्यूस किया था। इक्ता सिस्टम क्या था, ये लैंड मेजर करने का एक सिस्टम था, ठीक है, लैंड मेजरिंग यूनिट था इक्ता, ओके। फिर नेक्स्ट रूलर है हमारी रजिया। इल्तुतमिश की ही इल्तुतमिश की ही बेटी थी रजिया सुल्तान, ठीक है। इन्होंने कुछ चीज़ें रिजेक्ट की, कुछ चीज़ें ऑप्ट की, क्योंकि उस time पर लड़कियों को तो गद्दी पर बैठने दिया नहीं जाता था, तो she stood against the society. तो इन्होंने कुबा और कुला, जिसको कैप और ब्लेज़र बोला जाता था, वो अडॉप्ट किया और इन्होंने पर्दा सिस्टम को रिजेक्ट किया, क्योंकि उस time पे पर्दा सिस्टम बहुत ज़्यादा था और इन्हें रूल करना था, तो ये पर्दा सिस्टम में तो ऑफ कोर्स रूल नहीं कर सकती थी, इसलिए इन्होंने उसे रिजेक्ट कर दिया। इनके हस्बैंड का नाम था अल्तुनिया, जो कि बठिंडा के रूलर थे, ठीक है। इन्होंने तीन आ, तीन कॉइन्स इनके time पे चले थे। उनके ऊपर क्या क्या लिखा रहता था, इल्तुतमिश की बे इल्तुतमिश की बेटी, दिल्ली सल्तनत का महा, की महारानी और न्याय की महारानी। पर इनका रेन ज़्यादा चला नहीं, ये सिर्फ चार साल तक के लिए इन्होंने रूल किया और उसके बाद आगे हमारे बलबन, ठीक है। तो बलबन जो हैं वो जो हैं ये थे एक मेंबर किसके, चहलगनी के ही मेंबर थे, और ये अपनी मेहनत से इन्होंने जो थे ये रूलर बन गए आफ्टर रजिया, ठीक है। इन्होंने ही पर्शियल पर्शियन कल्चर लाया था स्लेव डायनेस्टी में। बलबनी कॉइन भी इन्होंने ही निकाला था। ब्लड एंड आयरन वे इनका तरीका था इनके रूल करने का, क्योंकि क्या हुआ था, क्योंकि ये चहलगानी के ही मेंबर थे, तो जब ये राजा बन गए तो चहलगानी के जितने भी मेंबर्स थे वो इनसे जेलस हो गए और इनके अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी करने लगे, तो इन मजबूरन इन्हें चहलगानी को डिस्ट्रॉय करना पड़ा, इन्हें एंड करना पड़ा, इसलिए इनके वे को ब्लड एंड आयरनी वे बोला जाता है। और इसी के time पे इन्होंने अपना दबदबा बनाने के लिए दो सिस्टम्स निकाले थे, सिजदा सिस्टम और पैबोजी सिस्टम। पैबोजी सिस्टम मीन्स कि जब किसी को राजा से मिलने आना है तो उन्हें पहले राजा के पाँव चूमने हैं और उसके बाद वो अपनी बात रख सकते हैं। और सिजदा सिस्टम कि जब भी राजा को के आगे से निकलना है तो उन्हें बो करना है, उन्हें झुककर सलाम करना है, ठीक है। तो ये होगी आपकी slave dynasty. Balban was the last ruler of slave dynasty. Then came your Khilji dynasty. Khilji मैंने आपको बताया है, खिलजी के फाउंडर कौन थे, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। अगर आपने पद्मावत देखी होगी तो आपको पता होगा कि अलाउद्दीन खिलजी जो थे वो जलालुद्दीन के बाद जो जलालुद्दीन जो उनके चाचा थे, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी जो थे वो खिलजी डायनेस्टी के रूलर बन गए थे। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी का ओरिजिनल नेम जो था वो था अली गुरशास। ठीक है, और बाद में उन्होंने अपना अलाउद्दीन खिलजी, खिलजी डायनेस्टी में सिर्फ एक ही मेजर रूलर हैं अलाउद्दीन खिलजी। इन्होंने 20 साल तक रूल किया। इफेक्टिव सुल्तान मतलब जो मेजर इफेक्टिव सुल्तान माने जाते हैं दिल्ली सल्तनत के, वो अलाउद्दीन खिलजी ही माने जाते हैं। इन्होंने इनके time पे बोला जाता है कि बहुत बड़ी आर्मी थी। इन्होंने आर्मी को भी, आर्मी की रिफॉर्मेशंस के लिए भी बहुत सारा काम किया। ठीक है, तो इनके time की आर्मी को बेस्ट आर्मी माना जाता था। इन्होंने दो सिस्टम शुरू शुरू किए थे, हुलिया और दाग सिस्टम। हुलिया मीन्स कि इन्होंने अपनी आर्मी को यूनिफॉर्म्स देना शुरू की थी, और दाग मतलब इनके जो घोड़े थे उस time पर क्या था कि घोड़ों से ही राजों की पहचान होती थी। जितने ज़्यादा घोड़े मतलब उतना ही उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है वॉर जीतने की। ठीक है, तो इन्होंने अपने घोड़ों पे स्टैम्प्स लगाना शुरू की कि ये मेरे घोड़े हैं। ठीक है, फिर इन्होंने दो टैक्स भी लगाए थे, घराई और चराई। घराई मीन्स कि घर, घर रहने के लिए जो मतलब वहाँ पे लिविंग टैक्स होगा वो, और चराई मीन्स कि अगर किसी को भी अपने जो पेट, जो कैटल्स हैं उन्हें चराने के लिए कहीं छोड़ना है तो उसका भी उन्हें टैक्स देना पड़ेगा। इन्होंने भी एक लैंड मेजरमेंट यूनिट जो था वो इंट्रोड्यूस किया था और उसका नाम था बिस्वा। ठीक है, सो चलते हैं अपनी नेक्स्ट डायनेस्टी पर। नेक्स्ट डायनेस्टी आ गई हमारी तुगलक डायनेस्टी। इसके फाउंडर थे गियासुद्दीन तुगलक। इन्होंने ही इरिगेशन जो सिस्टम था इसे इंट्रोड्यूस किया था इंडिया में। ठीक है, और पोस्टल सर्विसेज को भी इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया था, और इन्होंने टाइटल अटेन किया था गाजी का। अकेले थे ये जिन्होंने टाइटल अटेन किया था गाजी का। ठीक है, किसने? गियासुद्दीन तुगलक ने। ठीक है, तो गियासुद्दीन तुगलक के बाद कौन आए? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो गियासुद्दीन तुगलक के बेटे थे, बट इन्हें पागल राजा का, आ, का बोला जाता था। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो भी पॉलिसीज़ बनाई वो कहीं ना कहीं फेल होती गई इनके आ, जो रेन थे उसके हिसाब से, तो इसलिए इन्हें आहिस्ता आहिस्ता पागल राजा बोलना शुरू कर दिया सबने। ठीक है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कैपिटल शिफ्ट की टू देवगिरी और बाद में उसका नाम बदल कर रख दिया दौलताबाद, जिसे कि सेंट्रल प्लेस माना जाता था इंडिया में। इन्होंने टोकन करेंसी, इससे पहले तक क्या था, कॉइन्स चलते थे। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, टोकन करेंसी शुरू की। Token currency means paper currency, ठीक है, जो कि मंगोलियन बेस्ड पेपर करेंसी थी, वो शुरू की। इन्होंने एक और जो एक जो अलग से क्या बनाया, दीवाने अमीर को ही बनाया। मतलब जो वहाँ के महल होते थे वहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होते थे ना, तो इन्होंने एक और डिपार्टमेंट बना दिया दीवाने अमीर को ही, ठीक है। और इन्हीं के time पे एक फॉरेन ट्रैवलर भी आए थे, इब्ने बतूता, ठीक है, जो कि मोरक्को से आए थे, ठीक है। किसके time पे आए थे? मोहम्मद बिन तुगलक के time पे, ठीक है। Then comes the most famous of Tughlaq dynasty, he is Firoz Shah Tughlaq. Firoz Shah Tughlaq ने ही क्या किया था कि अशोका पिलर्स नेपाल से इंडिया में लेकर आए थे, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, अब आपको याद होगा गियासुद्दीन ने क्या किया था, इरिगेशन लेके आया था इंडिया में, बट इन्होंने क्या किया, इन्होंने उस पर टैक्स लगा दिया, ठीक है। इन्होंने इसे, एक सेकेंड, तो इरिगेशन टैक्स जो था उसे हक शराब बोला जाता था, और इन्होंने ही जिज़ा टैक्स भी इम्पोज किया था। जिज़ा टैक्स पहले भी था, ठीक है, जब फर्स्ट इन्वेजन हुई थी इस्लामिक इन्वेजन, तब से आ रहा है जिज़ा टैक्स। बट ये इसे क्यों बोला जाता है, क्योंकि पहले जो था वो ब्राह्मण्स और वुमेन को जो था अब, अ, नहीं देना पड़ता था जिज़ा टैक्स, और इसने क्या किया, इसने सब के लिए कंपल्सरी कर दिया जिज़ा टैक्स। इसलिए अगर कभी एग्जाम में ये क्वेश्चन आए और फिरोज शाह तुगलक अगर ऑप्शन में हो तो Firoz Shah Tughlaq will be the answer for imposing jizya tax. Okay, so let's see आज हमने जो पढ़ा है, who was the ruler of Sindh during first Islamic attack in, uh, 712 AD? तो दाहिर सेन थे सिंध के ruler. Who was the Caliph of Arab at the time of first Islamic attack? Al Hajjaj. Which ruler attacked the Sindh? Muhammad bin Qasim. Who had the title of But Shikan, slayer of idol? कौन थे, किसने आकर यहाँ पे मंदिर तोड़े हैं? तो महमूद गजनवी ने तोड़े हैं, ठीक है। अ, देखो, who invaded India 17 times, Mohammad Ghaznavi, ठीक है, I guess it's Mahmud Ghaznavi, ठीक है, महमूद होना चाहिए, मोहम्मद, अ, मैंने गलत लिख दिया। Which was the first mosque of India? Quwwat ul Islam, और ये कहाँ पर थी? दिल्ली में बनी थी। Which famous temple, temple was attacked by Mahmud Ghaznavi? Somnath temple. In which war was Prithviraj Chauhan defeated by Mohammad, uh, Mohammad Ghori? तो बैटल ऑफ तराइन 2 में पृथ्वीराज चौहान जी हार गए थे। First Rajput ruler to defeat Mohammad Ghori कौन थे? बघेल भीम थे, ठीक है, या फिर भीम, अ, 3 भी बोला जाता है इनको।
Who built अढ़ाई दिन का झोंपड़ा? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया था। और कहाँ बनाया था? अजमेर में। और इसे कंप्लीट किसने किया था? इल्तुतमिश ने। Who was the first sovereign sultan of Delhi? तो इल्तुतमिश। अब आपको मैंने बताया था कि इल्तुतमिश जो थे वो फर्स्ट सुल्तान बने थे दिल्ली सल्तनत के, स्लेव डायनेस्टी के, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे वो फाउंडर थे, बट उन्होंने कभी सुल्तान का टाइटल नहीं लिया था। Who was credited credited with the destruction of Chahalgani? तो किसने डिस्ट्रॉय कर दिया था चहलगानी को? बलबन ने। Who introduce the famous Persian festival Nowruz Nowruz? तो बलबन ने ही किया था। अब ये दो क्वेश्चंस मैं आपके लिए छोड़ रही हूँ। मेक श्योर कि आप कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख कर बताएं कि इसके क्या आंसर्स हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you so much. And कोई सजेशंस होंगे तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। आई आई मेक श्योर कि मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ूँ और जो भी आपके सजेशंस हैं, डाउट्स हैं, आंसर्स हैं, I appreciate all of them. So please make sure कि अगर आप आए हैं इस वीडियो पे देखने के लिए तो आप जो अपना रिस्पॉन्स है वो ज़रूर देकर जाएं। Thank you so much. I will come up with the next video जहाँ पे मैं आपको बाकी डायनेस्टीज़ के बारे में भी बताऊंगी। Okay, till then thank you, God bless you, bye bye.